सोशल मीडिया के माध्यम से पहले प्यार हुआ, फिर इश्क परवान चढ़ा, तो नाबालिक लड़की अपने प्रेमी से मिलने, हरियाना के गुरु ग्राम से 1125 किलोमीटर का सफर तैकर समस्तिपूर पहुच गई दोनों नाबालिक को दलसिंग सराय स्टेशन पर आरपीफ की टीम ने संदिग दिस्तिति में पकड़ा, पलिस के पूश्ताज के बाद मामले का खुलासा हुआ, जिसके बाद आरपीफ ने दोनों का समस्तिपूर सदर अस्पताल में मेडिकल जाच कर आया, इधर आरपीफ ने इंस्टाग्राम के जरिये पहचान बनी, धीरे धीरे पहचान प्यार में बदलने लगा, इंस्टाग्राम और वाटसेप पर दोनों घंटों बात शीक करने लगी, लड़की ने अपनी प्रेमिका को घरवालों से मिलवाने बुलाया, जो उसके बाद उक्त नाबालिक से अके लिए निकल, लड़की और उसके परिबार से मिलने ट्रेन से दलसिंग सराय के लिए चली, लेकिन जिस ट्रेन से वो आ रही थी, उसका ठहराव दलसिंग सराय में नहीं होने की कारण, लड़का उसे रिसीव करने रात को पैसेंजर ट्रेन पकड़ कर बरौनी एक साथ जीना मरना चाहते है, वही चाइड लाइन के अधिकारी का बताना है, लड़की और लड़की के घरवालों को सूझना दी गई है, चुकि दोनों नाबालिक है, ऐसे स्थिति में अगर लड़की परिवार के साथ नहीं जाना चाहेगी, तो उसे रिमान होम भेजा ज सकता है, तक काल दोनों को अभी पुलिस अभी रक्षा में रखा गया है. कि लड़का क्या मामला है, पुलिबात बताई है? कि लड़की और लड़का कैसे मिला है? लड़की और लड़का कैसे मिला है? इस्टाग्राम के जरी है, तो आप लोग दोनों को साथ में लिए हैं? बच्ची के परिजन को सुचना दिया गया है? हाँ, सुचना दे दिया गया है. तो बच्ची नवालिक है क्या? हाँ, बच्ची नवालिक है, दोनों, चोदो साल और पानवालिक है. दो लोग, जब भाहर जथी भाल विकला काता है.